इन्वेस्टमेंट के बारे में पता करते हैं, किस किस टाइप की इन्वेस्टमेंट होती है। तो दो तरीके की हम इन्वेस्टमेंट को डिवाइड कर सकते हैं। पहला, इन्वेस्टमेंट रिस्क की कैटेगरी में, रिस्क के अकॉर्डिंग कितनी इन्वेस्टमेंट हो सकती है। दूसरा, ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग। रिस्क के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो हमारी दो कैटेगरी निकल के आती हैं। First of all high risk investment, second low risk investment. High risk मतलब क्या, हम इन्वेस्ट करते हैं पैसा अपना, ज़रूरी नहीं हमारे को कितनी रिटर्न मिले, हो सकता है हमें पॉजिटिव में रिटर्न आ रही हो, हो सकता है हमें नेगेटिव में भी रिटर्न आ रही हो, तो वो इन्वेस्टमेंट होती है हाई रिस्क इन्वेस्टमेंट। तो उसमें कुछ एग्जाम्पल्स की बात करें तो सबसे पहले एग्जाम्पल होता है इक्विटी, सेकेंडली म्यूचुअल फंड। अब बात करते हैं हम लो रिस्क इन्वेस्टमेंट की। लो रिस्क इन्वेस्टमेंट में आता है हमारा फिक्स्ड डिपॉजिट्स, जहां हमें इंटरेस्ट मिलता है और ऑब्वियसली इन्फ्लेशन के रेट से ऊपर हमें इंटरेस्ट मिलता है फिक्स्ड डिपॉजिट में, तो वो इन्वेस्टमेंट है और कहीं ना कहीं फिक्स्ड डिपॉजिट हमारा सेफ भी है। सेकंड हम बात करते हैं लो रिस्क या मिनिमल रिस्क में, तो होता है हमारा नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, जो कि एफडी की तरह ही होता है, पर इसमें कहीं ना कहीं लॉक इन पीरियड होता है पाँच साल का। अब बात करते हैं ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग। ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग तीन टाइप के इन्वेस्टमेंट हम देख सकते हैं। First long term, second medium term, third short term. अब इनको बाइफर्केट करने की जरूरत क्या है? जब इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट करते हैं तो हम गोल सेट करते हैं सबसे पहले कि हमारा गोल जो है अचीव करने के लिए वो लॉन्ग टर्म है, मीडियम टर्म है या शॉर्ट टर्म है, उसके अकॉर्डिंग हम अपनी इन्वेस्टमेंट डिसाइड करते हैं। तो लॉन्ग टर्म के अगर हम देखे जाएं तो इक्विटी, रियल एस्टेट, गोल्ड, अगर इन इन्वेस्टमेंट्स में आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करते हैं तो आपको बेनिफिट ज़्यादा होता है। वहीं हम मीडियम टर्म की बात करें तो उसमें एग्जाम्पल आता है हमारा नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, जिसमें मैंने बताया पाँच साल का लॉक इन होता है, तो वो कहीं ना कहीं हम medium term medium term investment बन सकता है। सेकेंडली पोस्ट ऑफिस के time deposit. Post office time deposit हमेशा हमें एफडी के रेट से ज़्यादा रिटर्न प्रोवाइड करता है, पर उसमें भी लॉक इन पीरियड की बात आती है, तो इसलिए वो मीडियम टर्म में आते हैं। Third and last short term. अगर हम शॉर्ट टर्म की बात करें तो शॉर्ट टर्म में हमारी आती है बैंक एफडी, क्योंकि आप जानते हैं बैंक एफडी चौदह दिन से लेकर एक साल प्लस तीन तीन साल तक के लिए आप एफडी करा सकते हैं और किसी किसी भी टाइम आप उस एफडी को रिन्यू कर सकते हैं एंड निकाल सकते हैं उससे पैसा। तो शॉर्ट टर्म के लिए बेस्ट है आपके लिए बैंक एफडी। और second debt funds for short term. कुछ डेट फंड्स, कुछ कंपनीज ग्राहकों से लोन उठाती हैं, कुछ कंपनीज आम जनता से लोन उठाती हैं, तो वो लोन जनरली एक एक साल के गैप का होता है कि एक साल के लिए वो लोन उठाएंगी और एक साल पे उस लोन को आपको इंटरेस्ट प्रोवाइड करेंगी। तो वो भी एक अच्छा अल्टरनेटिव है अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट की तरफ जाते हैं।
तो ये तो हो गई हमारी इन्वेस्टमेंट की कैटेगरी, किस किस कैटेगरी के बेस पे हम इन्वेस्टमेंट को डिवाइड कर सकते हैं। अब बात आती है हमारी इन्वेस्ट करें तो करें कितना। जनरली लोगों का सवाल रहता है कि हमारी इनकम दस हज़ार है, हमारी इनकम बीस हज़ार है, तो आप हमें ये बता दीजिए कि हम पैसा इन्वेस्ट कितना करें उसमें। तो उसी चीज़ को देखकर एक लेखिका, यूएस की लेखिका एलिजाबेथ ने अपनी किताब ऑल वर्थ में मेंशन किया एक रूल के बारे में, जिस रूल का नाम था फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी रूल। क्या कहता है ये रूल? इस रूल का नाम दिया उन्होंने रूल ऑफ बजटिंग फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी। ये रूल कहता है आपकी जो भी इनकम हो, इनकम मतलब जो टैक्स लगने के बाद आपकी इनकम बचती है, उसका पचास परसेंट आप कहाँ इन्वेस्ट करेंगे? अपनी बेसिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए। पचास परसेंट आप करेंगे अपनी बेसिक नेसेसिटी को पूरा करने के लिए। तीस परसेंट, तीस परसेंट करेंगे आप अपने मूवी आउटिंग्स, जो डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स होती हैं वो करने के लिए। आपको मूवी के लिए जाना है, आपको ट्रैवल करना है या आपको शॉपिंग करनी है, तो उस चीज़ के लिए आप रखेंगे अपना थर्टी परसेंट बेसिकली वांट्स, जो ज़रूरी नहीं है पर आपकी हॉबीज़ हैं तो वो आपको फुलफिल करनी है। और जो लास्ट ट्वेंटी परसेंट बचता है अपनी इनकम का, पोस्ट टैक्स इनकम का, वो आप करेंगे सेव और इन्वेस्ट। तो ये रूल बताया उन्होंने रूल ऑफ बजटिंग के नाम से, ताकि एक अंडरस्टैंडिंग बने कि हमें कितना पैसा इन्वेस्ट करना है। तो चलिए जानते हैं नीड्स में क्या क्या आ सकता है। नीड्स में हम बात कर सकते हैं अपने बिल्स पे करने के लिए, अपनी ग्रॉसरी आइटम्स खरीदने के लिए या अपना रेंट पे करने के लिए। वहीं हम वांट्स की बात करें तो वांट्स में हम बात कर सकते हैं movie outings, seasonal shopping, hobbies pursue करना या ट्रैवल करना, और ट्वेंटी परसेंट सेविंग। सबसे इंपॉर्टेंट बास्केट इस फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी रूल में कौन सी है? ये ट्वेंटी परसेंट वाली। ये आप कभी कॉम्प्रोमाइज़ मत करिए। बेशक आप थर्टी परसेंट वाली सेविंग बास्केट को आप कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं थोड़ा सा, but never compromise this twenty percent basket, because ये नहीं होनी चाहिए। इससे आपका फ्यूचर डिफाइन होगा। आपकी रिटायरमेंट प्लानिंग इस बास्केट पे डिपेंड करती है कि आपकी रिटायरमेंट प्लानिंग कैसी होगी। तो आई होप आपके रूल ऑफ बजटिंग समझ आ गया होगा और आपको कितना पैसा इन्वेस्ट करना है इसका आपको आइडिया लग गया होगा। इन्वेस्ट करने से पहले जो सबसे पहली चीज़ आती है वो आती है फाइनेंशियल हेल्थ। सबसे पहले आपको अपना पैसा कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए? कुछ पैसा अर्न करने के लिए नहीं, उससे ही पहले करना चाहिए आपको अपनी हेल्थ में इन्वेस्ट। हेल्थ में इन्वेस्ट का मतलब क्या है? आजकल जिस हिसाब से बीमारियां बढ़ गई हैं उस हिसाब से सभी को अपना मेडिकल इंश्योरेंस कराना चाहिए, लाइफ इंश्योरेंस कवर कराना चाहिए। तो कुछ रूल्स हैं फाइनेंशियल हेल्थ को सिक्योर करने के लिए, तो जानते हैं उन रूल्स के बारे में।
तो सबसे पहला रूल कहता है आपको अपना लाइफ कवर लेना है ten times of your annual income, अपनी एनुअल इनकम के टेन टाइम्स जितना annual life cover. Second, family health floater policy. कभी भी आपकी फैमिली में कोई बीमारी आती है उसको टैकल करने के लिए, उसका खर्चा मैनेज करने के लिए आपको हेल्थ पॉलिसी लेनी है, जिसे कहते हैं family floater policy. Third, emergency funds. आपको कुछ इमरजेंसी फंड्स रखने हैं। कितने? At least three times of your necessary expense. हम इमरजेंसी फंड्स की बात क्यों करते हैं? अभी आपने देखा पिछले दो साल पहले कोविड आया, जिसकी वजह से नौकरियां चली गई लोगों की। तो वो तीन महीने तक अगर किसी के पास इमरजेंसी फंड्स हों तो उसको इतनी दिक्कत नहीं आती जितनी बिना इमरजेंसी फंड्स के आएगी। फोर्थ, कभी भी इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स को इनकम प्रोडक्ट्स के साथ मर्ज नहीं करना है। अगर आप इंश्योरेंस ले रहे हैं तो इंश्योरेंस के मद्देनज़र लीजिएगा, उसको इनकम देख के मत लीजिएगा कि उससे एलआईसी से हमें कुछ इनकम कमानी है, ऐसा नहीं। एलआईसी लेनी है तो लाइफ इंश्योरेंस करने के लिए। तो ये कुछ रूल्स हैं जो हमें फाइनेंशियल हेल्थ के लिए कंसिडर करने हैं। एक बार जब हमने फाइनेंशियल हेल्थ की बात कर ली, उसके बाद बात करते हैं हम अपनी Investing को लेकर। Investing मतलब इन्वेस्टमेंट जो हमें करनी है कुछ अर्निंग करने के लिए, कुछ पैसा अर्न करने के लिए। तो जो हम Investing की बात करते हैं तो हमें डिसाइड करना है फर्स्ट स्टेप। फर्स्ट स्टेप होता है डिफाइन गोल्स। हमारे गोल्स क्या हैं, हमें उस पैसे से क्या गोल अचीव करने हैं जिसके लिए हम पैसा इकट्ठा कर रहे हैं। तो उसमें क्या-क्या गोल हो सकते हैं? बेसिकली परचेज ऑफ हाउस, हम घर खरीद सकते हैं, हमें घर खरीदने के लिए मान लो पैसा इकट्ठा करना है। हमें रिटायरमेंट लेना है साठ साल की एज में, तो रिटायरमेंट के बाद हम अपनी लाइफ अच्छे से जी सकें उसके लिए हमें पैसा इन्वेस्ट करना है। वैकेशन, हमें कहीं घूमने जाना है आउट ऑफ इंडिया, तो हम उसके लिए पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं। हम अपने बच्चों की एजुकेशन को फ्यूचर में सपोर्ट करने के लिए पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं। बच्चों की शादी कराने के लिए हम पैसा इन्वेस्ट करते हैं, या फिर अपने पेरेंट्स को सपोर्ट करने के लिए उनके ओल्ड एज में हमें पैसा इन्वेस्ट करना है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ये कुछ गोल्स हैं जो हमें देखने पड़ेंगे कि हमारा इनमें से क्या गोल है जिसकी वजह से या जिसको मद्देनज़र रख के हमारे को अपना पैसा इन्वेस्ट करना है। तो पहले स्टेप की बात करी हमने गोल्स। अब हम बात करें सेकंड स्टेप। हमने गोल डिसाइड कर लिया कि हमारे को अपने बच्चों की मैरिज के लिए पैसा इकट्ठा करना है। अब ये गोल क्या है हमारा? लॉन्ग टर्म गोल। अब इस गोल को अचीव कैसे करेंगे, उसके लिए हमें ढूंढनी पड़ेंगी इन्वेस्टमेंट। तो आइए बात करते हैं कुछ इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस के बारे में। तो स्लाइड आपको दिखाएगी कुछ कुछ investment options like bank deposit, property मतलब रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर सकते हैं हम, बैंक डिपॉजिट कर सकते हैं एफडी वगैरह, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, वहीं आप बॉन्ड्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, प्लस गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, प्लस इंश्योरेंस। एक बार जब आपने लाइफ इंश्योरेंस ले लिया बाकी आप दूसरा इंश्योरेंस ले सकते हैं जिसको आप इनकम के तौर पे देखेंगे, बट अभी भी लाइफ इंश्योरेंस को और इनकम वाले इंश्योरेंस को आप प्लीज़ मर्ज मत करिएगा। लाइफ इंश्योरेंस वो है जो आपको अपनी लाइफ के लिए लेना है और इनकम के लिए जो लेंगे वो अलग इंश्योरेंस लेंगे। तो ये तो हो गई बात हमारी इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस के लिए। जैसा आपका गोल होगा उसके अकॉर्डिंग आपको अपना इन्वेस्टमेंट ऑप्शन चुनना है। अब बात करते हैं आपको इन्वेस्टमेंट ऑप्शन इवेल्युएट कैसे करना है। आपने अपना गोल देख लिया, अपने इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस देख लिए, अब चुने कैसे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन। तो उसके लिए हम स्लाइड पे दिखाएंगे क्या क्या चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी हर एक इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में। सबसे पहले सेफ्टी। सपोज आपको शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है पैसा या लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है पैसा, तो आपको देखना पड़ेगा क्या ये ऑप्शन सेफ है। इक्विटी में इन्वेस्ट करना सेफ नहीं माना जाता क्योंकि वहाँ आपकी रिटर्न्स वहाँ की रिटर्न्स सेफ नहीं है। या तो आपको पॉजिटिव रिटर्न भी हो सकती है प्लस नेगेटिव रिटर्न भी हो सकती है। सेकेंडली आपको देखना पड़ेगा लिक्विडिटी। सपोज आपको किसी शॉर्ट टर्म गोल के लिए करना है आपको पैसा इन्वेस्ट, तो आपके लिए बेस्ट है आप एफडी में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं क्योंकि वो पैसा आप कभी भी विड्रॉ कर सकते हैं। क्योंकि अगर आपने रियल एस्टेट में पैसा करा इन्वेस्ट तो चांसेस are there कि आप टाइम पड़ने पर उस पैसे को यूज़ नहीं कर सकते। थर्ड, रिटर्न्स। रिटर्न्स कितना है? Suppose if I talk about stock market, तो स्टॉक मार्केट में रिटर्न्स होता है around ten percent twelve percent on a ten year basis. C A G R की बात करें तो वो होता है ट्वेल्व परसेंट। वहीं हम एफ डी की रिटर्न्स की बात करें तो एफ डी की रिटर्न्स होती है अराउंड फाइव परसेंट। तो हमें रिटर्न्स भी देखनी पड़ेंगी अपने इन्वेस्टमेंट ऑप्शन को इवेल्युएट करने के लिए। फोर्थ, कन्वीनियंस। क्या हमारे को स्टॉक मार्केट आता है, कैसे ऑपरेट करता है, हमें डीमैट अकाउंट ऑपरेट करना आता है, क्या हमारे लिए कन्वीनियंट है स्टॉक खरीदने, तो वो चीज़ हमें देखनी पड़ेगी। या हमारे लिए कन्वीनियंट है एफडी में पैसा लगाना, तो वो चीज़ चौथा रीज़न है या चौथा फैक्टर है जो हमें इवेल्युएट करना पड़ेगा। फिफ्थ, टैक्सेबिलिटी। आप जहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं पैसा, वहाँ जो आपको इनकम रिसीव होएगी, क्या वो टैक्सेबल है या नॉन टैक्सेबल है? टैक्सेबल है तो किस रेट से टैक्सेबल है, वो चीज़ आपको देखनी पड़ेगी जब आप पैसा अपना इन्वेस्ट करेंगे। लास्ट, टिकट साइज। जिस इन्वेस्टमेंट में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं उसका साइज़ क्या है, उसका टिकट साइज़ क्या है। अगर आप स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं तो स्टॉक सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये तक के स्टॉक हैं, तो वहाँ आप कर सकते हैं इन्वेस्ट। बट अगर आप गोल्ड में इन्वेस्ट करते हैं तो गोल्ड में मिनिमम आप एक ग्राम इन्वेस्ट करेंगे, या कुछ सिक्योरिटीज होते हैं जहां आपको मिनिमम टेन थाउजेंड इन्वेस्ट करना पड़ता है, तो वो का टिकट साइज आपको उसका भी ध्यान रखना पड़ेगा। अब ये तो बात हो गई हमारे इन्वेस्टमेंट की। अब वहीं जब हम इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो कुछ थंब रूल्स हमारे को आते हैं इन्वेस्ट करने के लिए, कुछ थंब रूल्स बताए गए हैं। वो थंब रूल्स क्या होते हैं उनकी बात करते हैं। सपोज आपको चाहिए कि आपका पैसा डबल हो जाए, आपको चाहिए कि आज मैं हज़ार रुपये लगा रहा हूँ या आज मैं दस हज़ार रुपये लगा रहा हूँ और मुझे ये पैसा अपना डबल करना है, तो आपको कैसे पता लगेगा ये पैसा डबल कितने टाइम में होगा? तो उसके लिए हमारा थंब रूल वन बताता है रूल ऑफ सेवेंटी टू। जी हाँ, rule of seventy two. Rule of seventy two क्या कहता है? इन्होंने एक एग्जाम्पल निकाला। सपोज आप एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं और आप उस इन्वेस्टमेंट में रिटर्न चाहते हैं टेन परसेंट की, आपकी एक्सपेक्टेड रिटर्न उस इन्वेस्टमेंट से है टेन परसेंट। तो आप क्या सोचते हैं कितने टाइम में पैसा डबल हो जाएगा? तो अगर आप सेवेंटी टू जो नंबर है उसको डिवाइड कर दें उस परसेंटेज रिटर्न से, तो आपका जो फिगर आएगी वो है उस ईयर की फिगर जितने ईयर्स में आपका पैसा डबल हो सकता है। जैसे एग्जांपल में एक लाख का इन्वेस्टमेंट थी और टेन परसेंट का एक्सपेक्टेड रिटर्न था, तो अगर हम सेवेंटी टू को डिवाइड बाय टेन कर दें तो हमें पता चलता है टेन परसेंट रिटर्न पे हमारा पैसा सात साल के अंदर डबल हो सकता है। तो ये तो बात हो गई मैं थंब रूल वन की, रूल ऑफ सेवेंटी टू। उसी तरीके से बात आती है रूल ऑफ वन फोर्टी फोर। जैसे हमने बात करी सेवेंटी टू, हमारा पैसा डबल कितने टाइम में होगा, उसी तरीके से बात आती है हमारा पैसा अगर हमें ट्रिपल करना है तो उसके लिए हमें कितना टाइम वेट करना पड़ेगा। तो प्रीवियस एग्जाम्पल को लेते हैं, वहाँ हमने एक लाख इन्वेस्ट करा और हमारी दस परसेंट की रेट ऑफ इंटरेस्ट था, तो हमारा पैसा डबल हो रहा था सात साल के अंदर अप्रॉक्सीमेटली। अब हम रूल ऑफ फोर्टी फोर की बात करते हैं, वन वन फोर की। तो वन वन फोर रूल कहता है आप one one four divide by rate of interest कर दीजिए, तो वो जो ईयर आएगा one one four divide by ten, तो जो हमारा फिगर आई वो आई इलेवन पॉइंट फोर। तो हमारा पैसा ट्रिपल कितने टाइम में होगा? वो होगा ग्यारह साल में ट्रिपल। तो सर दोस्तों आप देख रहे हैं डबल करना था तो सात साल लगे, एंड जब उसको पैसे को ट्रिपल करना हुआ तो ग्यारह साल में वो पैसा ट्रिपल हो गया। यहाँ स्लाइड में थोड़ा इशू है, रूल ऑफ वन फोर्टी फोर नहीं है, रूल ऑफ वन वन फोर है। वहीं हम थर्ड थंब रूल की बात करें तो थर्ड रूल थंब रूल कहता है hundred minus age rule, age rule. आखिर इस रूल से मतलब क्या है? आपको दो चॉइस मिलेंगी जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, या तो आप इक्विटी में इन्वेस्ट करें, इक्विटी मतलब शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करें, या आप डेट में इन्वेस्ट करें। अब इन दोनों में फ़र्क।